आप सब लोग हैरियर से होंगे गोहर पब्लिशर में आप सब को खुशाम दीद हमारा मोटो है Redefining the Geography of Education Through Digital Resources for Conceptual Learning और हमारी किताब का नाम है गोहर ग्रेस उर्दू Playgroup 3 Plus अब हम मिलने जा रहे हैं जीम के खांदान के एक और फर्से और इसका नाम है छे जो के असाजा के लिए हैं बच्चों को उर्दो रूफे ताजी के हर्फ चे और इससे शुरू होने वाले इल्फास की आवास बोल कर सुनाएं बच्चों को बताएं के चे की आवास क्या है चे की आवास है चे च बताएं के हर्फ चे का तलफुस चे है बच्चों को हर्फ चे उंगली से हवा में लिखके दिखाएं आप बच्चों को हवा में चे लिखके कैसे बताएंगे बच्चों की तरफ कमर करके उंगली से दोंगलीों की मदद से चे च च और बताएं कि चे की बैली में चे के पेट में तीन नुकते आएंगे कितने नुक्ते आएंगे? तीन नुक्ते आएंगे हर्फ चे लिखने और खाकों में रंग भरने में बच्चों की रहनुमाई करें बच्चों को चूजे की अवाज की पहचान करवाएं बच्चों को जीम और चे के नुक्तों का फर्क वाजिया करें बच्चों को बताएं कि जीम के पेट में एक नुकता होता है और चे के पेट में तीन नुकते होते हैं चे से शुरू होने वाले मजीद अलफास बताएं जैसे चाबी, शिडिया वगेरा अब हम शुरू करते हैं अपना सबग जो के है चे और चे की अवास क्या है? चे की हवास क्या है? चे च च च यहाँ पर हमारे पास मजूद है चे के कुछ दोर सबसे पहले हमारे पास मजूद है एक बहुत प्यारा सथ चूजा चे च चूजा चूजे ने कितने मज़े की टोपी पहनी हुई है ना? कितनी अच्छी लग रही है उसको और उसने पकड़ा हुआ है चूजे ने चे का एक और दोस्त जो के है चमच चमच को हम किस लिए इस्तमाल करते हैं? द्वाई पीने के लिए इस्तमाल करते हैं हम चागल खाने के लिए इस्तमाल करते हैं और बहुत सी ऐसी चीजों के साथ हम जो चीजे खाने वाली होती हैं उसमें चमच इस्तमाल होता है और यहाँ पर हमारे पास मजूद है एक शिडिया जो कहें चेगी दोस्त और वो बहुत खुश है चे च चिडिया, चे च चूजा, चे च चमच और आपको पते चिडिया की अवास क्या होती है और चूजा कैसे बोलता है चूजा कैसे बोलता है चूजा चूजा चे चा चूजा चे च चमच चे च चिडिया ये किसके दोस हैं? चे के दोस्त हैं उमीद करती हूँ कि आपको चे और उसके दोस्तों का पता चल गया होगा, कि वो कौन से हैं, आप इसको दोहराते रहें, ताके रवानी बनी रहें, अगली वीडियो तक के लिए अलाह आपिस.